अगस्त माह का चौथा सप्ताह तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह के आखिरी सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। 21 अगस्त से 27 अगस्त तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा, इन सात दिनों में आपके लिए किन किन योगों का निर्माण हो रहा है और उनका प्रभाव किस तरह से आपकी दिनचर्या पर देखने को मिलेगा, तो सारी जानकारी मिलेगी आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, प्रेम जीवन हो, आपका कार्य क्षेत्र हो, आपकी पारिवारिक स्थितियां हो, हर एक चीज़ के बारे में मैं बताऊंगी आपको विस्तार से। ग्रह गोचर, उनके द्वारा बनने वाला योग, उनकी युति और उनका प्रभाव। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए 21 अगस्त से 27 अगस्त तक की मैं बात कर रही हूँ और यहाँ ये जो राशिफल है चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की जो स्थिति रहेगी वो रहेगी आपकी लगन से चंद्रमा गोचर करेंगे, यानी तुला राशि में चंद्रमा की स्थिति रहेगी जो 21 अगस्त को होगी और 27 अगस्त तक चंद्रमा जाएंगे धनु राशि तक, यानी कि तुला, वृश्चिक और धनु, इन तीन भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी। सप्ताह की जो शुरुआत है पंचमी तिथि से होगी शुक्ल पक्ष की और एकादशी तिथि तक ये सप्ताह रहेगा। इस दौरान कई तरह के योगों का निर्माण होगा, कई तरह के नक्षत्र आएंगे जो शुभ भी होंगे अशुभ भी होंगे। सप्ताह का जो अंतिम दिन एकादशी का दिन है, ये सावन माह के अंतिम एकादशी है और इस दिन कई तरह के योगों का निर्माण है, जैसे त्रिपुष्कर योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग और साथ में प्रीति योग। एक से एक बड़ा शुभ योग इस दिन बना हुआ है और इसी दौरान इस सप्ताह में एक ग्रह का राशि परिवर्तन भी होगा जो होंगे बुध। 24 अगस्त को बुध जो कि सिंह राशि में विराजमान है, बुधादित्य राजयोग बना रहे हैं सूर्य के साथ मिलकर, वो क्या हो जाएंगे, वो वक्री हो जाएंगे सिंह राशि में। तो वक्री स्थिति में ही यहाँ बुधादित्य राजयोग बन जाएगा। इसके अलावा इस सप्ताह में और भी कई तरह के योगों का निर्माण होगा जो आपके लिए विशेष रूप से फलदायी रहेगा। आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव का प्रभाव आपके ऊपर बहुत ही ज़्यादा शुभ देखने को मिलेगा, क्योंकि वो उदय हो चुके हैं, वो अपने पूर्ण प्रभाव में हैं और आपके लिए रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा शुभ देने वाले हैं। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं बिना समय गंवाए कि कैसा रहेगा समय। तो यहाँ देखिए राहु कहाँ है, राहु है आपके सातवें भाव में और केतु हैं आपकी लगन में तुला राशि के लोगों के लिए। तो इस दौरान क्या होगा, एक तो आपको ऐसी चीज़ों से परहेज करना है जैसे अल्कोहल वगैरह या फिर कोई कोई और आप नशीली चीज़ें लेते हैं तो उनसे आपको दूर रहना है, क्योंकि वो आपके लिए धन की हानि करा सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब आप शुरू में ही सावधानी बरत लेते हैं तो अच्छा रहता है।
आर्थिक स्थिति की बात की जाए तो आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी दिखाई दे रही है, आपकी पदोन्नति की संभावनाएं बनती दिख रही हैं, आपके लिए लाभ के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। बस अपने काम पर आपको ध्यान देना है। ये सप्ताह आपके भौतिक सुखों में वृद्धि करने वाला होगा। भौतिक सुख क्या होते हैं? हर एक चीज़ आपके पास होती है, जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है वो आपके पास होती है। किसी चीज़ की आपको ज़रूरत महसूस हुई और आपके पास आ गई, यही होते हैं भौतिक सुख। पैसे की कमी नहीं होगी, घर की घर आपके पास है, गाड़ी आपके पास है, जिस चीज़ की ज़रूरत है वो आपके पास है, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम है वो आपके पास है। पैसा आपके पास आएगा और आप उसे अपने सुखों पर खर्च करेंगे, यानी जिस चीज़ों से आपको खुशी मिलती है उन पर आप उसको खर्च करेंगे। और हाँ, इस सप्ताह में तुला राशि के जातकों के लिए कर्ज मुक्ति के योग भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आपने किसी से कर्ज लिया हुआ है तो यहाँ योग बने हैं कि आप कर्ज को चुकाने के योग्य भी होंगे इस सप्ताह में। इस राशि के जातकों के लिए कई सारी बड़ी खुशखबरियां इस सप्ताह में होंगी, जैसे नई संपत्ति आपको मिल सकती है, वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है, करियर में भी जो आपको ठहराव महसूस हो सकता है और व्यापार जो है आपके मन मुताबिक सफलता दिलाने वाला होगा। जो इस राशि के स्टूडेंट हैं, जो विद्यार्थी वर्ग है, उनको भी प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके लिए भी यहाँ स्थितियां जो हैं बहुत अच्छे से निर्मित हो रही हैं। ये सप्ताह आपके ऑफिशियल काम के लिए अगर मैं बात करूं तो देखिए, आपको जब आप जॉब करते हैं, आप ऑफिस में बैठे हैं, वैसे तो आप समझदार हैं, हर चीज़ को आपको पता है कि आपको बैलेंस करके चलना है और चीज़ों को किस तरह से देखना है, लेकिन फिर भी आपको ऐसी चीज़ों पर ध्यान रखना है जो छोटी-छोटी गलतियां जिनको हम इग्नोर कर देते हैं उन पर आपको निगाह बनाकर रखनी होगी, क्योंकि एक छोटी सी गलती आपके बड़े काम को बिगाड़ सकती है। सॉफ्टवेयर कंपनी में अगर आप जॉब कर रहे हैं तो कोई अलग तरह का प्रोजेक्ट आपको दिया जा सकता है और उस प्रोजेक्ट को करने में आपको सावधानी बरतनी है, क्योंकि वो प्रोजेक्ट आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा। कारोबारी हैं इस राशि के तो कोई डील आपकी पक्की होने जा रही है और आप उसकी पूरी तरीके से जानकारी लें, उसके बाद उसको फाइनल करें, उसके बाद उसमें आप साइन करें। जो इस राशि के युवा हैं वो नियमों का अनुशासन अगर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि जो ग्रहों की स्थितियां हैं वो कुछ ऐसी हैं जिससे थोड़े बहुत नियम टूट सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखना है। महत्वपूर्ण कार्य होंगे घर में, महत्वपूर्ण कार्यों में आपकी भूमिका भी बहुत ही मुख्य रहेगी और आ, कुछ आ, ऐसा आ, पूजा पाठ वाला काम इस दौरान आपके परिवार में हो सकता है। पूजा पाठ यानी कि आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो, हो सकता है।
अब रिश्तेदारों के यहाँ छोटी बहुत छोटी मोटी यात्रा भी रहेगी जो आपको सुकून देने वाली रहेगी। आप अपने परिवार को पर्याप्त समय दे पाएंगे, आप अपने परिवार के साथ अच्छा वक्त बिता पाएंगे ताकि वो आपको शिकायत का मौका ना दें, आप उन्हें शिकायत का मौका ना दें। आप इंटरनेट के माध्यम से कुछ अपने वरिष्ठ अधिकारियों को भी प्रसन्न करने में कामयाबी हासिल करेंगे जो आपकी पदोन्नति की एक राह बन सकती है। उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं जो स्टूडेंट, उनके मन में किसी चीज़ को लेकर शक पैदा हो सकता है, तो बेहतर है कि शक को दूर करके पढ़ाई की तरफ आपको फोकस करना है। ज़रूरत पड़े तो सलाह मशवरा कर सकते हैं, अपने जो आपके सीनियर हैं उनकी आप उनका आप सपोर्ट ले सकते हैं। प्रोफेशनल कोर्स में एडमिशन लेना आप चाहते हैं और कोशिश भी कर रहे हैं तो अपनी योग्यता को बढ़ाएं। ऐसी कोर्सेज में आप एडमिशन लें, प्रोफेशनल कोर्सेज में आप आ, को एडमिशन लें ताकि आप अपनी योग्यता को बढ़ा सकें और आपके मन में अगर करियर को लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं तो उनको शांत कर सकें। इन चीज़ों की तरफ आपको ध्यान रखना है। आपकी राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव। अब शुक्रदेव क्या है? शुक्रदेव कर्क राशि में विराजमान है और साथ ही ये अब उदय भी हो चुके हैं और सूर्य बैठे हुए हैं अपने आपके ये सिंह राशि में। सिंह राशि में सूर्य का गोचर हुआ तो ये एक मजबूत स्थिति है और तुला राशि के जातकों के लिए ये स्थिति बेहद शुभ है। करियर में, व्यापार में जितनी मेहनत की है उसका फल सूर्य आपको दिलाएंगे, एक पहचान के रूप में धन लाभ भी दिलाएंगे, सराहना भी कराएंगे, इन लोगों की मनोकामनाएं भी पूर्ति कराएंगे। एक पिछले एक वर्ष में जो आपने अपने करियर को जमाने में मेहनत की थी, व्यापार को जमाने में मेहनत की थी, उसका फल आपको देखने को मिलेगा। आपके पिता का समर्थन आपको मिलेगा, आपके बड़े भाई बहन हैं, आपके चाचा हैं, आपके पिता समान जो लोग हैं उनका भी समर्थन आपको मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा। और हाँ, आपको अपनी संतान पर की उपलब्धियों पर भी गर्व होने वाला है, तो बहुत अच्छा है। इस दौरान आपके लिए मैं कह सकती हूँ बहुत अच्छा समय है, इस समय का आपको लाभ ज़रूर उठाना चाहिए। अब बात करते हैं उपाय के बारे में कि क्या उपाय आपके लिए अच्छा रहेगा। तो देखिए, मंगलवार का जो भी दिन होगा उस दिन आप राहु के लिए यज्ञ जरूर करें। राहु के लिए यज्ञ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। या राहु के मंत्रों का जप करते हुए आप थोड़ा सा हवन कर सकते हैं, या फिर काला कुत्ता जो मिलता है उसको फीड कराएं, उसको आप बिस्किट खिला सकते हैं, आपको कुछ दूध पिला सकते हैं, ऐसी चीज़ें, यानी उसको खाना खिलाना है आपको। इस कार्य को कर लें, बहुत अच्छा रहेगा। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।